नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चले जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। Diwali Chhath पर घर आने वालों के लिए चलाई जा रही है Specialtrain. Diwali और छठ पर घर आने वाली यात्रियों के लिए अच्छी खबर। पूर्व मध्य रेल ने आगामी त्योहारी सीजन में यात्रियों को विशेष सुविधा मुहैया करवाने के लिए बिहार के पटना से पंजाब के फिरोजपुर और कटिहार से दिल्ली के बीच दो जोड़ी पूजा Specialtrain के परिचालन की अनुमति दे दी है। ई सी आर के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही बीते दिन उन्होंने दो जोड़ी साप्ताहिक पूजा Specialtrain के परिचालन के बारे में विस्तार से जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि फिरोजपुर पटना पूजा स्पेशल तेईस अक्टूबर से सत्ताईस नवंबर दो हज़ार बीस तक हर शुक्रवार को फिरोजपुर से सात बजे खुलेगी और शनिवार को साढ़े नौ बजे के लगभग पटना पहुंचेगी। इसके साथ ही पटना फिरोजपुर स्पेशल चौबीस अक्टूबर से अट्ठाईस नवंबर तक प्रत्येक शनिवार को चलाई जाएगी। उन्होंने बताया कि यह Specialtrain फिरोजपुर और पटना के बीच अप और डाउन दिशा में कोटकपुरा, भटिंडा, रामपुर, फुलबरनाल, धुरी, पटियाला, राजपुरा, अंबाला कैंट, सहारनपुर, मुरादाबाद, बरेली, लखनऊ, सुल्तानपुर, वाराणसी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, बक्सर एवं आरा स्टेशन पर रुकेगी। Netaji ने जब तक जिला नहीं बनेगा तब तक कपड़ा नहीं पहनने का लिया संकल्प। आगामी विधानसभा चुनाव में वैसे तो बस कुछ ही दिन बचे हैं, मगर नेताओं के अतरंगी रूप लगातार सामने आ रहे हैं। Netaji लगातार एक से एक कारनामा करते नजर आ रहे हैं। ऐसा ही वाकया रोसड़ा को जिला बनाने की मांग कर रहे कांग्रेस के एक Netaji ने दोहराया, जिसके तहत उन्होंने सभा के दौरान ही अपनी मांग को दोहराते हुए कपड़ा फाड़ लिया और साफ शब्दों में कहा कि जब तक रोसड़ा को जिला नहीं बनाया जाता है वो kurta नहीं पहनेंगे, सिर्फ धोती का ही धारण करेंगे। जिसके बाद Netaji का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से फैलने लगा है। लोग जमकर उनके इस रूप की चर्चा कर रहे हैं। हालांकि इससे पहले भी भैंस और साइकिल सवार नेताओं की खूब चर्चा हुई है। clone train के नाम पर रेलवे की दिख रही है मनमानी। यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए रेलवे ने अपनी तरफ से त्योहारी सीजन को ध्यान में रखते हुए क्लोन ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया था। हालांकि ट्रेनों के परिचालन करवाने में अब रेलवे की मनमानी साफ दिखाई देने लगी है। मिली जानकारी के अनुसार इन ट्रेनों में यात्रियों को पहले की तुलना में पच्चीस से तीस फीसदी अधिक किराया देना पड़ रहा है, जबकि इन ट्रेनों में अमूमन सामान्य और मध्यम वर्ग के यात्री ही आ जा रहे हैं। जहां पहले Specialtrain में पटना से दिल्ली के लिए स्लीपर क्लास में साढ़े छह सौ रुपये किराया लिया जाता था, वहीं दूसरी ट्रेन में पटना से नई दिल्ली का किराया पाँच सौ दस रुपये लिया जाता था। अब इन किराए में लगभग तीस प्रतिशत की वृद्धि की गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, पटना जंक्शन के आरक्षण कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार कोरोना काल में ट्रेनों की संख्या कम होने और यात्रियों की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए रेलवे ने पर्व Specialtrain चलाने का फैसला लिया था। बिहार के कई जिलों में आज बारिश होने के जताए गए आसार। दुर्गा पूजा के माहौल में जहां बिहार से मानसून जा चुका है, मगर आसपास के राज्यों में हो रही बारिश का असर बिहार में भी देखने को मिलने वाला है। मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार बंगाल की खाड़ी में पिछले एक महीने में तीसरी बार बन रहे लो प्रेशर सिस्टम से आंध्र प्रदेश, ओडिशा और वेस्ट बंगाल में अगले तीन दिनों तक तेज बारिश हो सकती है। वहीं आज बिहार के कई जिलों में भी बारिश की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने बिहार के कई जिलों में आंशिक रूप से बादल छाने के भी आसार जताए हैं। वहीं कुछ दिनों में ठंड भी दस्तक देने वाली है।
चुनाव आयोग ने बिहार में मतदान के दौरान प्रकाशित होने वाले अप्रमाणित विज्ञापन पर लगाया रोक। चुनाव आयोग ने बिहार में तीन चरणों में होने वाले चुनाव में मतदान वाले दिन और वोटिंग के एक दिन पहले अप्रमाणित विज्ञापन प्रकाशित करने पर रोक लगा दिया है। चुनाव आयोग की माने तो चुनाव आयोग ने पहले राजनीतिक दलों, उम्मीदवार और अन्य द्वारा अप्रमाणित विज्ञापन प्रकाशित किए जाने पर रोक लगाई है। चुनाव आयोग ने कहा है कि जब तक विज्ञापन की सामग्री को स्क्रीनिंग समिति प्रमाणित नहीं करती तब तक उन्हें प्रकाशित नहीं किया जा सकता है। यही पाबंदी सात नवंबर को बिहार के वाल्मीकि नगर लोकसभा उपचुनाव के लिए भी लागू होगी। आपको बता दें कि आयोग ने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के तहत अपने संवैधानिक अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए यह फैसला सुनाया है। पुष्पम प्रिया चौधरी ने बिहार को रोल मॉडल राज्य बनाने की कही बात। चुनाव की तारीख जैसे जैसे आ रही है वैसे वैसे सभी उम्मीदवार बिहार को धरातल से उठाकर आसमान में पहुंचाने की बात करने में जुट गए हैं। इसी क्रम में प्लूरल्स पार्टी की अध्यक्ष और अपने आप को मुख्यमंत्री उम्मीदवार घोषित कर चुकी पुष्पम प्रिया चौधरी ने भी लोगों से वादा किया है कि अगर उनकी सरकार बनी तो बिहार की सूरत को बदल कर रख देंगी। लखीसराय पहुंची पुष्पम प्रिया चौधरी ने सुधीर कुमार के लिए वोट मांगने के क्रम में बालिका विद्यापीठ से बाजार समिति तक इस रोड शो के दौरान उन्होंने कहा कि सरकार बनाने का मौका मिला तो बिहार को रोल मॉडल प्रदेश बना के दम लूंगी। उन्होंने कहा कि मैं कोई नेता नहीं हूं, नेता होती तो नेता की भाषा बोलती। जाप प्रमुख Pappu Yadav ने पी एम सी एच से ही मधेपुरा सीट से भरा नामांकन। प्रगतिशील लोकतांत्रिक पार्टी के मुख्यमंत्री उम्मीदवार Pappu Yadav ने अपना नामांकन भर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार Pappu Yadav ने अपना नामांकन मधेपुरा सीट से भर दिया है। हालांकि नामांकन के दौरान Pappu Yadav खुद मौजूद नहीं थे। जानकारों की माने तो उनकी तबीयत ठीक नहीं है, यही कारण है कि वो खुद शारीरिक रूप से उपस्थित नहीं हो पाए, जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने पी एम सी एच में ही शपथ ली। हालांकि राजनीतिक गलियारे में Pappu Yadav के पूर्णिया से नामांकन भरने की बात सुनने में आ रही थी, मगर ऐन मौके पर Pappu Yadav ने मधेपुरा सीट से नामांकन भरने का फैसला लिया। लोजपा ने जारी की इकतालीस उम्मीदवारों की सूची। तीसरे चरण के लिए लोजपा ने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। साझा की गई जानकारी के अनुसार लोजपा ने कुल मिलाकर इकतालीस उम्मीदवारों को मैदान में उतार दिया है। इनमें दस प्रत्याशी पहली बार अपनी किस्मत आजमाने मैदान में उतर रहे हैं। लोजपा ने तीसरे चरण में नए चेहरों पर दाव खेला है। तीसरे चरण में लोजपा ने एक सीट से भाजपा के खिलाफ भी मैदान में अपने उम्मीदवार को उतारा है, जिसके तहत लोजपा ने नरकटियागंज के इस सीट पर उम्मीदवार को उतार दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, लोजपा ने पांच अल्पसंख्यक को भी उतारा है, दस स्वर्णों को भी टिकट दिया है। नए चेहरों में नरकटियागंज से नौशाद आलम, बाजपट्टी से इंतखाब आलम, हरलाखी से विकास कुमार मिश्र, निर्मली से गौतम कुमार, महुआ से संजय सिंह, ठाकुरगंज से कलीमुद्दीन, महिषी से अब्दुल रज्जाक, गयाघाट से कोमल सिंह और बोचहा से अमर आजाद का नाम शामिल है। चुनावी सीजन के बीच बिहार के पांच जिलों में सिल्क कारोबारी और ठेकेदारों के आठ ठिकानों पर सर्वे। बिहार में विधानसभा चुनाव की बिसात बिछ चुकी है। वहीं चुनावी माहौल के बीच बिहार के पांच जिलों में सिल्क कारोबारी और ठेकेदारों के आठ ठिकानों पर छापेमारी की गई है। मिली जानकारी के अनुसार विभाग ने गोपनीय सूचना के आधार पर एक सिल्क कारोबारी, सरकारी ठेकेदार और खाद्य विभाग के एजेंट के आवास दफ्तर सहित अन्य ठिकानों पर छापेमारी की है।
भागलपुर, पूर्णिया, कटिहार, सहरसा और मधेपुरा में यह कदम उठाया गया है। इस दौरान विभाग को नकदी, ज्वेलरी और अन्य कागजात के अलावा लेन देन की कई ऐसी एंट्री मिली है जिनका आयकर रिटर्न में कोई जिक्र नहीं है। इस दौरान आयकर विभाग ने राज्य भर में चौकसी और ज्यादा बढ़ा दी है। आपको बता दें कि इस जांच के लिए कुल मिलाकर दस टीमों का गठन किया गया था। तेजस्वी यादव ने सरकार बनने के एक महीने के अंदर नौकरी देने का किया वादा। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कुछ दिनों पहले ही बिहार के बेरोजगार युवाओं को लुभाते हुए दस लाख नौकरी मुहैया करवाने की बात कही थी। उन्होंने कहा कि मुझे एक बार मौका मिला तो बेरोजगारी को खत्म कर देंगे। तेजस्वी यादव इमामगंज प्रखंड मुख्यालय स्थित जमुना गांव के पास सोरहरा नदी के तट पर आयोजित चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। वो वहां राजद उम्मीदवार उदय नारायण के पक्ष में वोट मांगने पहुंचे थे। तेजस्वी यादव ने इस दौरान नियोजित शिक्षकों को भरोसा दिलाया कि सरकार बनने के बाद समान काम समान वेतन मिलेगा। आशा कार्यकर्ताओं को नियमित कर उन्हें चार हजार मानदेय मिलेगा। सरकार बनते ही एक महीने के अंदर सभी को नौकरी मिलनी शुरू हो जाएगी। तेजस्वी यादव की रैली के दौरान फेंकी गई चप्पल। आगामी विधानसभा चुनाव में बस कुछ ही दिन का समय बच गया है। ऐसे में सभी पार्टियां जोर शोर से चुनावी मैदान में प्रचार प्रसार करने के लिए तैयार नजर आ रही है। वहीं कई जनसभाओं का आयोजन भी करवाया जा रहा है। इसी क्रम में बीते दिन नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी एक जनसभा को संबोधित करने औरंगाबाद पहुंचे थे, जहां भीड़ में एक दिव्यांग युवक ने उन पर चप्पल फेंक दी। चप्पल सीधे उनके हाथ को छूते हुए उनकी गोद में जा गिरा, जिसके बाद सभा में अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कुटुंबा के भवंडी में मंगलवार को तेजस्वी यादव चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। इसी बीच यह वाकया हुआ। हालांकि चप्पल फेंकने के बाद भी वो लगातार तेजस्वी यादव के खिलाफ विरोध कर रहा था। हालांकि तेजस्वी यादव ने दिव्यांग को देखकर दुर्व्यवहार नहीं करने की अपील की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में शामिल होने वाले नेताओं और अधिकारियों का होगा कोरोना टेस्ट। बिहार विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बिहार में रैलियों का आयोजन करवाया जाना है। वहीं प्रधानमंत्री मोदी की रैलियों में कोरोना के सभी प्रोटोकॉल का पूरा पूरा पालन किया जाएगा, जिसके तहत ही प्रधानमंत्री मोदी की रैली में मंच साझा करने वालों की कोरोना जांच करवाई जाएगी। प्रधान सचिव के निर्देश के मुताबिक रैली स्थल के वी वी I P area में तैनात सभी पुलिस अधिकारी और कर्मचारी और प्रधानमंत्री के साथ मंच साझा करने वाले लोगों का कोरोना जांच करवाया जाएगा, वो भी एक बार नहीं दो दो बार। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने सिविल सर्जन को भेजे पत्र में कहा है कि इस लोगों की बाईस अक्टूबर को R T P C R machine से कोरोना जांच करवाई जाए। इसके अलावा रैली के दिन एक एरिया में प्रवेश करने से पहले रैपिड एंटीजन टेस्ट किट से जांच करवाई जाए। प्रभास के जन्मदिन पर अमेरिका में रिलीज होगी उनकी बाहुबली दो फिल्म। सुपरस्टार प्रभास तीस अक्टूबर को अपना इकतालीसवां जन्मदिन मनाने वाले हैं। इस खास मौके पर प्रभास ने अपने फैंस को स्पेशल गिफ्ट देने का प्लान किया है। उनके जन्मदिन पर बाहुबली दो और साहो को अमेरिका और जापान में फिर से रिलीज किया जाएगा, यह जानकारी दी गई है। इसके साथ ही आने सॉरी इसके आने के बाद मंगलवार को ट्विटर पर हैशटैग बाहुबली दो और प्रभास बर्थडे ट्रेंड करने लगा था। रिपोर्ट के मुताबिक यू एस के सोलह शहर प्रभास की फिल्म बाहुबली सीरीज को शानदार रिस्पांस देखने को मिला है। जापान में उनकी तगड़ी फैन फॉलोइंग है।
इसी को ध्यान में रखते हुए वहां पर उनकी साहू को भी दोबारा रिलीज किया जाएगा, जिसकी जानकारी प्रभास ने खुद शेयर की। आप, आपको बता दें, प्रभास इन दिनों नई फिल्म राधेश्याम को लेकर काफी चर्चा में है। Shikhar Dhawan ने I P L में रचा इतिहास। दिल्ली कैपिटल्स के ओपनर बल्लेबाज Shikhar Dhawan गजब के फॉर्म में नजर आ रहे हैं। उन्होंने I P L दो हज़ार बीस में लगातार दूसरा शतक लगाकर सबको हैरान कर दिया है। इससे पहले के मुकाबले में भी उन्होंने नाबाद एक सौ एक रन की शानदार पारी खेली थी और अब इसके बाद ठीक दूसरे मुकाबले में ही उन्होंने शतकीय पारी खेल डाली। पंजाब के खिलाफ उन्होंने अपनी I P L career के साथ ही अपने इस सीजन का दूसरा शतक लगा दिया और इस शतकीय पारी के दम पर उन्होंने इस लीग में अपने पाँच हज़ार रन पूरे कर लिए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, I P L इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब दो मैच में दो शतक लगाए हैं किसी ने। Shikhar Dhawan ऐसा करने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। पंजाब के खिलाफ उन्होंने अपना शतक पूरा किया था। इसके साथ ही उन्होंने अंठावन गेंद में बारह चौके और तीन छक्के लगाकर शतक पूरा किया था। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Shikhar Dhawan ने अपने I P L career में अब तक कुल एक सौ सत्तर मैच में पाँच हज़ार तैंतालीस रन बनाए हैं और उनकी बेस्ट पारी नाबाद एक सौ छह रनों की है। देश में कोरोना प्रभावितों की संख्या पहुंची छिहत्तर लाख के पार। देश में कोरोना प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार भारत में पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर चौवन हजार चार सौ बाईस मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर छिहत्तर लाख उनचास हजार एक सौ अट्ठावन पर पहुंच गई है। वहीं बीते चौबीस घंटे में कुल मिलाकर सात सौ सत्रह लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर एक लाख पंद्रह हजार आठ सौ अट्ठासी पर पहुंच गई है। वहीं अब तक पूरे देश में कोरोना का प्रभाव कम होता नजर आ रहा है। जिस तरह से बीते कुछ दिनों में कोरोना के नए मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं आपको बता दें कि भारत में अब तक कुल मिलाकर सड़सठ लाख पंचानवे हजार एक सौ तीन मरीज ठीक हो चुके हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अब भारत में सात लाख चालीस हजार नब्बे सक्रिय मामले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आगामी विधानसभा चुनाव में जनता फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भरोसा जताएगी या किसी नए विकल्प की बारी है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।